नबस्ते कैसे हैं आप सब मैं शंबल ग्राम में ही हूँ क्या चल रहा है आपके घर में मैं आशा करता हूँ सब मंगल मैं हो मैं गव और नंदी महाराज इनके चारा एकत्र करने में लगा था दो गव माताएं थोड़ी सी बिमार हो गई थी उनके स्वास का के लिए जो आवशक है इन में में लगा था पेट में भोजन थोड़ा जम गया था कॉंस्टिपेशन जैसा हो गया था तो उसके लिए जो भी आवशक होता है वह हम कर रहे थे अभी दोनों ठीक है ठीक कर दिया है उनने उनने मिलकर और जो यहां काका थे जो यहां सेवा देते थे उनका किड़नी फेलियर हो गया है मदीरा का सेवन की आदत ही थी उनको हमने उनने बहुत बार समझाया था परन्तो अब कली प्रिये जो राजा होते हैं शासक स्रीमत भागवद में क्या दिया गया है मदीरा सेवन मर्जेथ है सुनातन वैदिक संस्कृति के अंतरकत भारत में इनका सेवन करना करवाना इनकी विक्री करना होने देना यह सब महापाप है अब जब इसकी लठ लग जाती है तो इसे किसी की सहायता करके इसका निवारण करना यह बड़ा कठिन होता है नहीं हो पाता वो यही बात होगी कि मैं जान रहा हूँ कि कोई खाद्य पदार्थ में आपको देने से आपको उसकी लथ लग जाएगी इस वेरी एडिक्टिव जब मैं जानता हूँ कि यह एडिक्टिव ड्रग है यह एडिक्टिव एडिक्टिव सॉल्मेंट है तो मैंने वही उसकी विक्री वर्जित कर दिनी चाहिए जब मैं जानता हूँ क्योंकि जब addiction आ जाता है तब व्यक्ति जिसे लट लग जाती है वो कोई भी कार्य करके कोई भी तामसिक विचार की पुर्ती करके वे उस addictive खाद्य परदार्थ का सेवन करता ही है इसी को कली सवार कली की सेवा मलिन पातक पिशाज कली के आचरण दुराचार की सेवा एवं इनकी देह में इनका वास करवाना होता है जब इसकी पुर्ती होती है तो कली के विचार मन में बने रहते हैं इंद्रियों का गलत उपयोग करना यही तो इसी से आप पहचान सकते हैं हमेशा की क्या शासक, क्या शासन भारत में चल रहा है पहला मदिरा सेवन जो वर्जित है मदिरा की विक्री करना जो वर्जित है मदिरा की विक्री होने देना जो वर्जित है दूसरा गव और नंदी महराज की हत्या करना कोई भी slaughter house भारत में नहीं चलना चाहिए ये सनातन वैदिकार ये संस्क्रिती के विरुद्ध है काओ slaughter houses चलते हैं भारत में और वहां तियोहार मनाते हैं तियोहार और शी रामचंद्र का नारा लगाते हैं ये है क्या हमारी भारत की संस्क्रिती तीस्रा बच्चों का बालीकाओं का अपरण होना और उनकी विखरी होना उनका व्यापार होना कोठे चलना ब्रॉथेल्स ये सब कली की वासनाओं की पूर्ती है जो इसे करता है करवाता है उनमें कली सवार होता है उनके मन में हमेशा दुराचार रहेगा कभी उनके मन में सदाचार नहीं रह सकता, करुणा भाव नहीं रह सकती, दया भाव शमा भाव नहीं रह सकती, नहीं रह सकती, नहीं रह सकती, ये होते हैं लालची, धन के लालची, इन्हें लोगों का धन इठना पता होता है, किस प्रकार धन पर कबजा किया जाए लोगों का, इनकी जेब खाली की जा इनकी योजनाई बनाते रहते हैं ये ये बिटिश माइंड सेट है गुरूंद आप जानते हैं बिटिश होते हैं संस्कृत में गुरूंद कहा गया है गुंडा दुष्ट और ये शासक जो है ये इनी के सेवक है क्योंकि ये जितने आदते हैं ये पूरे भारत में आज चल रहे है इसी से पता चल जाता है कि ये कली का शासक है कली के वासनाओं की पुर्ती होती है यहाँ इसलिए इन्हें बढ़ावा दिया जाता है इसलिए बंद नहीं करवा सकते ये क्योंकि उनके सेवक है अभी मैं कुछ नाम ले रहा हूँ जो जिम्मेदार हैं इनमे I am taking the names of those who are responsible for killing, butchering of नंदी महराज जो हमारे भारतिय सनातन वैदिक संस्कृती कि जो हिंदू पंथ बनाया है इसके अंतरगत और इनमे जो हमारे पूज नीय है जो स्री भोले नात के पूज नीय है स्वामिन भोले नात की जो पूज नीय है वाहन है उनकी हत्या करते है हत्या करते है क्रशर मशीन चलाते है किस से बनाते हैं शक्कर, बताएंगी कभी, पूछो गटकरी को, नितन गटकरी, बता, शक्कर कैसे बनाता है, कैसे बनाता है शक्कर, क्या डालता है उसमें, बताएगा कभी, नहीं बताएगा, आप जानते ही हो, हड्डियों की चुर्ण से बनता है मासाहरी है वो और वही शक्कर का प्रेयों करके मिठाईया बनाते हैं और वही मिठाईया देवताओं को चड़ाते हैं और पित होता है इसलिए इतने रोग और इच्छा पूर्ती नहीं हो पाती है क्योंकि देवता पित्रगंड इससे शराब दे देते हैं किने उन्हें जो बना रहे हैं और जो अंजाने में जिन से पाप हो रहे हैं उनके तो जो धर्मी हैं उनके पाप का निवारण तो अवश्य हो जाएगा मैं आपको एक श्लोक महाश्लोक दे रहा हूँ ये वेद व्यास मुनी द्वारा दिया गया है कृपया श्री महाराश द्वारा दिया गया है अभी जब भूकम पाएगा उसका भी मैं कुछ दिवस है आने में भीशन, आंधी, तुफान हर जगे होगा अभी नाकपूर में वही मौसम चल रहा है अभी भी यहाँ सिंबल ग्राम, यहाँ शंकर नगरनाकपूर यहाँ स्ट्रीट लाइट सारी बंद हैं आप देख सकते हैं हमारे ग्राम का जो बोड है अभी हमने उसे ठीक किया है थोड़ा यह जुग गया था गिर गया है निकल गया था यह हवे से धोजा तो आप देखी सकते हैं लहरते हुए बुलेनात का धोजा हमेशा लहरता रहता है यहाँ और वह यह इस बात का संकेत करता है कि यह बायू का प्रभाब बढ़ रहा है तीवरता का संकेत है वो तो एक तुम ने बता दिया आपको ऐसे कहीं है सक्कर के कार खाने जो भी चला रहे है यह सब पापी है, यह सब मलीन पातक कली है इनमें कली सवार है, कली के रूप है इन्हें देह मिला है नीच लोक से आए हैं और धर्धारा पर धर्म का नाश करने आए धर्म निंदक है, हरी निंदक है नौरेंड निंदक है और धर्मियों के निंदक है इन्हें कोई करुणा भाव नहीं है प्रजागर्ण अगर भोगी भी मर जाएगी इन्हें कोई करुणा ये कहेंगी किया रही है तो होता रहता है कोई करुणा भाव नहीं होती इन्हें नहीं होती ऐसे कहीं है अब मायावती होगी अखिलेश यादव हो गया इस सब पाखंडी चोर लुटेरे डाकूं डकैत दुष्ट सबसे बड़े ये गउं हत्यारे हैं सबसे बड़ी बात जो है ये गउं हत्यारे और नंदी महाराज के हत्यारे हैं और एक बड़ा नाम ले रहा हूँ मैं आपके सामने और इसका प्रमाण में अपनी शब्दे से बताता हूँ आपको अधित्यनात कितना भ्रह्म पैदा करेगा तुछ यूपी में कितना भ्रह्म भक्तों के साथ देवस्थानों में क्या हो रहा है ये मैंने स्वयम देखा है मै साधू हुएश में गया था कई महिनों पहले वहां दंद भावा के भवन में उसी प्रकार का एक भवन है वहां गया था मैं वहां भक्तों से मूझ मांगे पैसे लिये जा रहे थे बोला जा रहा था इतने पैसे दो हरी को जुलाने के लिए हमने वहां एक पंडित को है इस बात का ध्यान रखना मुर्ख और इसके लिए तू योगी आधित्यनात जिम्वेदार है और उससे भी बड़ी बात गोपाल जी के स्थान में जहां देश्थान है जन्म भूमी में मतुरा वरिंदावन बर्साना जो भी कहें कितने गउं है वहां पर नाम मात्र है कितने गउंगों की सेवा करें भूकी प्यासी लाचार बेबस घुम रही है वो बे सहाई कोड़े कच्रे में भोजन ढून रही है हमने अपने आखों से स्वयम देखा वही एक प्रमान है अपने आप में यह हो रहा है यूपी में इसलिए अभी तीन साड़ा तीन महीने पहले तुम हम से नहीं छुपा सकते तुम साधों से नहीं छुपा सकते संतों से नहीं छुपा सकते कर्म कभी छुपते नहीं है अधित्यनात इस बात का तुध्यान रख और यह जो भीशन रौदर रूप्रकृति धारन कर रही है ना यह तुम जैसे मलीन पातक कली के सेवक और क जिन में सवा रहे हैं, इनका नाश करने के लिए ही कर रही है ज्यादा समय नहीं है तुमारे पास Nature is going to engulf all that you love The whole west will be destroyed, dismembered into pieces All these nations will subside and they will be passed down below hell नरक गती से भी नीच, गती प्राप्थ होगी तुम जसों को दूसरी बात जो हम कहना चाहते हैं, वह यह है जब गउं है और तुम कह रहे हो गउं की सेवा कर रहे हो लाखो गउं की तो कितने लोगों को शुद्ध देसी गउं माता के दुग्ध का लाब प्राप्थ हो पा रहा है यह बता मुझे आदित्यनाथ कितने शायद एक भी नहीं कितने ब्रजवासियों को शुद्ध देसी गउं माता के दुग्ध प्राप्थ हो पा रहा है सामने निकला हुआ पैकट की बात मत करना तो कितने जूट के पहाड पर पल रहे हो तुम लोग कितने जूट ब्राम कितना पाखन कितना जूट बात बात पर जूट कितने जूट बोलते हो यार तुम लोग कितना सब मंत्रियों को कह रहा हूं मैं जिन्होंने भी इसका कंट्रोल लेके रखा है गवशालाओं का क्या कर रहे हो तुम गवशालाओं के अंदर हैं बेच रहे हो काँ बेच रहे हो काँ बेच रहे हो हैं आओ हम सिखाते हैं तुमको क्या होती है गवशेवा गवशेवा में आता है गोबर उठाना सही जगे गोबर को डालना सफाई रखना दूसरा समय पे उनका चारा उनको देना चारे में क्या आता है सुन लीजिये आप लोग ताकि आप इनका विरोध कर सके जो ढोंग करते हैं न वह उसेवा करने की चने का कुटार एक दूसरा आटे का चोकर गेहू या जवारी के आटे का चोकर तीसरा तूर दाल का चूनी तूर की दाल की चूनी चौथा खली धेप ऐसे होना तो सरकी चाहिए पर ये लुटेरे लोग है ना तेल निकाल लेते हैं और जो थोड़ा कच्रा बचता है वो देते हैं ये गवमाता ये चार हो गए पाचवा थोड़ा से गुड़ होना चाहिए छटवा थोड़ा से नमक ताकि उनको कस्टीपेशन ना हो बीजविश में 7-8 दिन में थोड़ा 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 नमक देना उनको पढ़ता है जिनका पेट में constipation हो रहा है या जिनका गोबर थोड़ा कड़क निकल रहा है यह होता है चारा दे रहे हो क्या ही सब जूटे कहीं के नाखपूर के गोरक्षन में जाके देख लो क्या हालत है बीजेपी और यह सब जो बाकी कॉंग्रेस यह सब मिल के चला रहे हैं उससे संस्था कुपोशित गउम आता है पड़ी रहती है हमाँ पे मृत तक हम देख चुके हमारे सामने ये कर रहे हो तुम लोग और अधित्यनात क्या कर रहा है गउशाला में जो होता है जहाँ गउम आता नंदी महाराज को भोजन नहीं मिलेगा तो क्या होगा उनके साथ कुपोशित हो जाएगी बिमार हो जाएगी गिर जाएगी कौन देखेगा फिर उनको किसी में करुणा है नहीं है शासक में तो नहीं है प्रजा में किनी में हो सकते हैं पर जो शासक उधारन बना रहे हैं उसके तो प्रजा कुछ सोचेगी ना तो भ्रहम पैदा करना हुआ य या नी सनातन वैदिक आर्यस संस्कृति के विरुद्ध है या नी इसलिए तेवहार मनाते हैं कि दीवाली होली में यह दिया गया है क्या बिना पंच गव्य पंच अमृत के बना सकते हो क्या कोई तेवहार मना सकते हो पूछो जराइन से आदित्यनाथ की गच्चि पकड़ो और पूछो उनसे मना सकता है कि तूब णा से विना पंच गव्य पंच अमृत क्यसिए कोई तेवहार मना सकता है क्या आदित्यनात नरेंद्रमोदी मना सकता है क्या फिर क्यों slaughter houses को बारत में आज भी चलने दे रहा है यह हमारे विश्वास के उपर बहुत बड़ा कलंग है विश्वास के उपर विश्वास का बहुत बड़ा अपमान है यह हमारे धर्म का सनातन वैदिकार धर्म का अपमान शी राम चंद्र का अपमान है ुशृ हरी गोपालởी वाशुदेव कृष्ण का अपमान है। हम साधुसंद हमारा जीवन में और कुछ नहीं है। युदियक अर्य Oui directing का पालन रख्षा Base और इनका प्रचार करना की आलावर हमारे कुछ नियाम मन मास ही है, हमारा कोई घर नहीं होता, वन प्रकृती ही हमारा घर है, इसलिए प्रकृती रौदर रूप धारण कर रही है, और तुम लोग बचोगे नहीं, भाग के छोड़ना पड़ेगा तुम्हें ये देश, भूकंप आएगा अभी कुछ समय में, कुछ दिवसों में, ज़्यादा दिवस नहीं है तुम्हारे पास, शटिक समय में बताऊंगा आपको, एप्रॉक्सिमेट्री, not more than 64 days from now, आज जो तारीक है इसमें 64 days आड़ कर दीजे आप, 26 तारीक है ना आज, 64 दिन जोड लीजे इसमें, वेशन भूकंप आणधी तो चली रही है, यह सब आपको देखने मिलेगा, कारण मलीन पातक पिशाची आचरन दुराचार शासकों के, और इनके जो दुराचारी विचार हैं, सारे मलीन पातक पिशाच वेस्टन वेस्टनाइस्ट कंट्रीज और जो वेस्टन नेशन से सारे और इनके जो दुराचार पापात्माओं के जो विचार धारा हैं, इनका पालन पोशन करना शासकों द्वारा यह सबसे बड़ा कारण है, सनातन वैदिक आरे संस्कृती के विर्द जाना, गव हत्या करना, नंदी महराज की हत्या करना, तैतीस प्रकार के देवताओं का अभमान करना, जो भक्तों की हर इच्छा की पूर्ती करने के दूथ हैं, यह हैं, सब आते हैं इसमें सारे कैबिनेट मिनिस्टर्स, सब, और एक और पिशाचिनी हैं, दैत्य, राक्षसी, पिशाचिनी, मम्ता बैनर जी, बदमाश, गोर मलीन पातक पिशाच कली है यह, पिशाचिनी है, बालि काओं का पहर्ण हो रहा है, चाइल्ड ट्रेफिकिंग हो रहा है, बांगला देश भीज भीज दिया जा रहा है, बालि काओं को, उनके साथ कितना अत्याचार अन्याए हो रहा है, जान रहे हैं आप जा कर देखिये क्या हो रहा है वेस बेंगाल में गव और नंदी की इतनी हत्याएं हो रही है जिसके कोई गिंती नहीं है इनका नाश होगा यह बचेंगे नहीं प्रकृति ऐसा रूप धारन करेंगी देविल भी डिस्ट्रॉइड बाइन नाचरल फोर्सेस नाचरल फोर्सेस का कोई डेफिनेशन नहीं है आएम नेचर और नेचर इस सम्थिंग विच इस गोई डिस्ट्रॉइ थेम आपका क्रिटिकल रीजनिंग लगा लीजिए इसमें आपका मलीन पातक पिशाची बुद्धी का पर्योग करके आएम नेचर और नेचर इस गोई दिस्ट्रॉइ एवरिधिंग अच्छा सथान रहने का सोच कर रख लेना क्योंकि प्रकृत तो सब ले लेगी काल स्वरूप और प्रकृती सब ले लेगी आपसे वापस चीन लेगी उसके बाद प्रजा जो है न जिनके मन में भ्रह्म पैदा करके रख रहे हो और बहुतों को अभी समझा गया है क्या हो रहा है देश में घेर लेगी प्रश्न उत्तर प्रश्न उत्तर चलेगा उत्तर मांगेगी तब तब कोई नहीं सुनेगा प्रजा सब हिसाब ले लेगी अपना हमारा तो कार्य है जागरुब करना जितना हम कर सकते हैं जितनी हमारी श्रमता है और हाँ मिलिछों से युद्ध करना जो गव हत्या रहे इनका वद्ध करना ens ni debattam ये हमारा कालिया और हम ने इसका ठेका लेकर रखा है हां लिया है और कोई हमारा अर्थ नहीं है धारा पर रहने का बिटिश वेपन्स what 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 is it that you create fear of you use weapons you use guns well then why don't you just put one gun on my chest and pull the trigger I am ready to face it हमें कोई इससे फर्क नहीं पड़ता हम उसे मोड़के तुमारे हाथ में वापस दे देंगे हमारे गुरु महाराज पर्ष राम जी ने हमें हमारी पिटाई करके हमें शिखाया है यह हमने अपने सर पर लिया है ब्रगो माराज ब्रगो जी माराज के चन पर्ष है यहां हमें दर्द लेना आता है दर्द ले सकते हैं धर्म के लिए अवश्य ले सकते हैं 64 दिन सब कुछ गिर्टा हुआ दिखेगा और मैं वक्तों से कभी दूर नहीं होता जो सदाचार करुणा की भावनाएं जिन में होती है मैं तो हमेशा उनी के बारे में सोचता रहता हूँ मन में मेरे वही धर्म है इनके बिना कोई धर्म नहीं है धर्म किसी लिए है धर्म तो धर्मियों के लिए है ना तो उसकी रक्षा नहीं होनी चाहिए क्या तियोहार किस लिए बने है धर्म के लिए बने है अब धर्मी नहीं है तो तियोहार किस लिए व्यापार चल रहा है क्या तियोहार का बोल दो ये भी हाँ चल रहा है इसलिए तो ये हाल बन रहा है संबल जाईए सावधान रही है त्रजागन से मैं ये कह रहा हूँ सतर्क रही है अब मैं एक महाशलोक आपके लिए संबल ग्रामे शेशनाग नद्य वयम स्रजमे धर्मम मनोहरम केशम च धर्म सुधुर्लभम प्रक्रत्य भावम महाकालम मयम माम भविश्येण स्वास्थेण त्वाम् चरणम् शरणम् गच्छंत्येः माम रक्षती रक्षतेः हरी पुरत अहम स्थित्व तुष्टाव ताम मुदान विता यह जो श्लोक मैंने आपको दिया है यह वेद वैस्मनी द्वारा बनाया गया है और साथी क्रिपाश्यरी महाराज क्रिपाश्यार्य द्वारा बनाया गया है इसका प्रयोग अश्वतामन जी भी करते हैं यह महाश्लोक है इनका अगर आप प्रयोग करते हैं भूकंप, आंधी कोई भी ऐसा प्राकृतिक आपदाय आएं आपको और आपके परिवार को कुछ ना होगा और आपके कर्म तो साक्षी है ही तब यह काम करेंगे आपके सात्विक कर्म आपके सात्विक विचार धारा आपका सदाचार धर्म के प्रती प्रेम हरी निंदकों के प्रती क्रोध आपका और धर्मियों के प्रती जो जिनकी निंदा करते हैं धर्मियों की जो निंदा करते हैं जैसे आपकी कोई निंदा कर रहे हैं उनके प्रती क्रोध और फिर ये श्लोक आपके और आपके परिवार की कल्यान के लिए कुछ नहीं होगा डिस्क्रिप्शन में मैं इसे लिख कर आपके लिए रखता हूँ ख्यान रखिए मैं आपसे जुड़ा रहूंगा समय समय पर हरी ओ जै हो महाकाल